दोस्तों हाली में दंगल गर्ल सुवानी भटनागर की मौत हो गए बहुत ही आश्चरिया है एक छूटी सी बच्ची प्रैक्चर के इलाज में कैसे कोई जान जा सकते हैं दोस्तों हम जो भी दवा खाते मेडिकल स्टोल से लाते हैं उसमें क्लियरली लिखा होता है ट्रंगिस्ट एंड कैमिस्ट यानि कि यह दवा जो है कैमिकल से बनी हुई है और आलकॉल भी होता है तुछ दवाईयों में यानि कि इसके साइड इफेक्ट होते ही हैं इसलिए आपको दाने निकलते बॉड़ी में या फिर घुजली होती है या फिर स्कीन प्रॉब्लम हो जाता है या फिर सूजन आती है तो तुरण उसे दवा को बंद कर दे क्योंकि यह सब साइड इफेक्ट है तो दंगल गल को भी नहीं पता था यह साइड इफेक्ट है और बहुत होती है ज्यादा देर होने के बाद टॉक्टर ने भी हाथ खड़ी कर दी कहने का मतलब यह है कि यह किसी के साथ भी हो सकता है उमर का कोई लेना देना नहीं है चाहिए उमर 19 साल हो 40 साल हो 60 साल हो दवा से अगर आपको रियक्शन अच्छा नहीं आ रहा है तो तुरंद उसे बंद कर दें कि बहुत ही दुकत घटना है दोस्तों कि समझ में नहीं आता है कि उनके परिवार पर क्या बीचती होगी कि जो दवाई हम ले रहे हैं हंडेट परसंट इसके साइड एपक्ट होता है